प्रणाम, स्वागत है आपका विज्ञान विरत तंतर के इस एपिसोड में आज जिस वीदी की हम बात कर रहे हैं, उसका सूतर कुछ इस प्रकार है किसी भी अक्षर की द्वनी के आरंब और धीरे-धीरे उसके सुक्ष्मी करण में जागरत होई है जॉर्ड गुर्जिफ जो कि रश्या के गुरू रहे हैं, वो कहते हैं कि आदमी जो है सोय हुआ है हम अपनी नीन में चल रहे हैं, अपनी नीन में काम कर रहे हैं हम जाक के भी जो है सोय हुआ है वो कहते हैं कि आदमी जो है सिर्व रात कोई सपने नहीं लेता वो जब उठ जाता है तो दिन में भी जो है उसके सपने शुरू हो जाते है उनका कहने का अर्थ है कि जब भी आप THORTS में होते हैं तो या तो आप PAST में होते हैं या फिर FUTUR में होते हैं इस present में नहीं होते हैं और ध्यान का सारा प्रयोग यही है कि कैसे जो है आप इस moment में आजाएं, इस present में प्रवेश कर जाएं तो जिस तरह से अभी हमारी लाइफ है वो कुछ ऐसी है कि जब तक कि इसमें कुछ सडन नहीं होता, जब तक कि इसमें कुछ जटके से कोई चीज जब तक नहीं होती, तब तक भीतर जाग पैदा नहीं होती ये वीदी कहती है किसी भी अक्षर की ध्वनी के आरम और धीरी देरे उसके सुक्ष्मी करण में जागरत होई है, वीदी कह रही है कि कोई भी लाउट साउंड जैसे की एक ड्रम का बदना या फर एक घंटे का बदना उसकी ध्वनी एकदम से आपके अंदर एक शौक वो इस मुवमिट में आजाती है, क्योंकि आपको गाड़ी को बचाना है, ब्रेक मारनी है और इस मुवमिट में आपको प्रेजेंट होना है, अब तक जो थे आप आप आटो पाइलेट पे थे, कि आपने अपने रोबॉट को एक्टिवेट कर रखा था और वो ही गाड़ी आटो पाइलेट आने वाली स्थित को तभी हैंडल कर सकता है, जब उसके पास वो डेटा है, जब उसके पास वो प्रेडिक्शन है कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन अचानल से जब भी कुछ आपकी लाइप में होता है, जब भी आप खतरे कि स्थित्ógय में होते हैं, कि कोई भी ध्वनी जो की एक शौक की तरह आपके भीतर प्रवेश कर जाए और आपको जगा जाए एक्जामपल के तौर पर आप एक घंटे का प्रयोग कर सकते हैं इस वीदी के लिए उस घंटे को जैसी आप बजाए एकदम से आप देखेंगे कि आपकी भीतर जो है जंजन आपको जो है सुनो उसको अपने भीतर प्रवेश करने दो और जैसे जो जो ध्वनी है वो एक शूने वस्ता में प्रवेश कर रही है वो ध्वनी जो है वो ना कुछ होने जा रही है तो वीदी कहती है जब साउंड शुरू होए जैसे ही घंटे की अवाज जो है आपने सु होने के लिए कहती है आपको पूरी तरह से जागरुक होने के लिए कहती है अगर मुझे टैरो का जो है एक कार्ड इस वीदी के लिए निकालना पड़ेगा तो वो कार्ड होगा The Card of the Tower आप थोड़ा सोचेंगे Card of the Tower जो है अकसर लोग जो है नीन को तोड़ा है एकदम से आपको जगा रहा है एकदम से आपको जो है इस प्रेजन्ट में लेके आ रहा है तो शौक जो है वो हमेशा बड़ा अनिक्सपेक्टेड होता है लेकिन जो शौक होता है वो साथ में आपको जो है जगा भी जाता है आपको भी पता होगा कि ऐसे भी सपने होते हैं जो आपको जगा जाते हैं कि आपने एक ऐसा सपना देखा कि जहां पे आपको कोई मारने आ रहा है और सपने में आपको दिख रहा है कि यह आदमी आपके उपर हमला कर रहा है और आपके उपर चाकू मारने वाला है और जैसी या उसका चाकू आपको लगने वाला होता है उसी वक्त आप जाग जाते हैं डर के आपकी आँग खुल जाती है तो ध्यान का परपस यही है कि कैसे हम उस नीम से बाहर आ सकें हम सब स्लीप वॉकिंग कर रहे हैं हम सब अपने दिन के सारे काम कर रहे हैं लेकिन उसमें अपनी प्रेजन्स नहीं है उसमें उसमें हमारी जाग नहीं है और ध्यान का सारे परपस यही है कि कैसे आप जागरण से बढ़ जाएं कैसे आपका कॉंशनस जो है आपकी बढ़ जाएं और जितनी जागरती आपके बीतर हो जाती है उतना आपकी लाफ जो है ग्रीयेटremos हो जाती it उतना आप अपनी वासनाउ और इच्छोहों से जो है उपर उप़ जाते हैं जतना आपके अंदर एक यह भीहोशी रहेगी जतना आपके अंदर नीदर गी उतना आप डिसार आपके अनदर आपको देखेंगे उतना ही आपकी लाइफ जो है अपने आपको एक्स्प्रेस नहीं कर पाएंगे तो जरूर ट्राइ करिएगा इस वीदी को और कमेंट की रूप में जो है अपने अनुभव जरूर शेयर कीज़ेगा तो इस वीडियो का मैं यही एंद करता हूँ तक यू सो मुच पर वाचिए प्रणाओ